दोस्तों, इस दुनिया में मनुष्य एकमात्र ऐसा प्राणी है जिसके पास सब कुछ होते हुए भी वह अपने आप से कभी भी सेटिस्फाई नहीं होता। वैसे देखा जाए तो इस दुनिया में जितने भी इंसान हैं उनमें से कोई भी पूरी तरह से परफेक्ट नहीं होता। हर किसी व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई कमी ज़रूर होती है। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी उनके बारे में सोचा है जो अपनी शारीरिक कंडीशन से ही परफेक्ट नहीं है? जी हाँ दोस्तों, इस दुनिया में कई बच्चे और इंसान ऐसे भी हैं जो अपने शारीरिक रूप से पूरी तरह सही नहीं है और वह हमेशा यही सोचते हैं कि काश हम भी एक आम इंसान की तरह ज़िंदगी गुजार पाते। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही इंसानों से मिलवाने वाले हैं जो किसी न किसी रेयर कंडीशन का शिकार है। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप ना करके अंत तक जरूर देखना। टेसा एवंस। दोस्तों, क्या आप सोच भी सकते हैं कि अगर किसी बच्चे के पास नाक ही ना हो तो वह कैसे जीवित रह सकता है? जी हाँ दोस्तों, इस क्यूट सी दिखने वाली बच्ची का जन्म हुआ तो इसके पास नाक ही नहीं थी, जिसे देखकर डॉक्टर भी हैरान थे। लेकिन जब डॉक्टर इस बच्ची पर research की तो पता चला कि यह बच्ची बोस्मा अरहाइना माइक्रोपैथलीमिया सिंड्रोम नाम की एक रेयर कंडीशन का शिकार थी। इस कंडीशन के दौरान किसी बच्चे की आंख नहीं होती तो किसी बच्चे की नाक नहीं होती, जैसा कि टेसा की नाक नहीं है। वैसे हम आपको बता दें, आज यह बच्ची 7 साल की हो चुकी है, जो कि पूरी तरह से स्वस्थ है और अपने माता पिता के साथ कनाडा में रह रही है। हालांकि इस बच्ची की नाक को सही करने के लिए डॉक्टर्स ने कई तरह की सर्जरी भी की, लेकिन डॉक्टर्स को किसी भी सर्जरी में सफलता हासिल नहीं हुई और आज यह बच्ची खुशी खुशी अपने जीवन को ऐसे ही व्यतीत कर रही है। योमी बलार्टा। दोस्तों, हर कोई लड़की अपने ब्रेस्ट साइज को मेंटेन रखने की कोशिश करती है ताकि वह खूबसूरत और आकर्षक दिखाई दे। लेकिन एक बार इस लड़की को देखकर अंदाज़ा लगाइए कि इसकी उम्र कितनी होगी। अगर नहीं पता तो हम आपको बताते हैं। दोस्तों, ये लड़की महज 12 साल की है, जो कि इन दिनों सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल है। और यह लड़की इतनी ज़्यादा वायरल क्यों है, वह इसे खुद देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें, यह लड़की फिलीपींस की रहने वाली है और आए दिन अपने बढ़ते ब्रेस्ट को लेकर काफ़ी परेशान है, जिसके चलते एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि आसपास के लोग इनका काफ़ी मजाक भी उड़ाते हैं। वैसे दोस्तों, हम आपको बता दें, 12 साल की यह लड़की एक अलग ही तरह की रेयर कंडीशन से गुजर रही है, जिसके कारण इनके ब्रेस्ट इनके पेट तक आ पहुंचे हैं और वो फिर भी आए दिन बढ़ते ही जा रहे हैं, जिससे यह एक लड़की की तरह नहीं बल्कि एक मैच्योर महिला की तरह दिखाई देने लगी है। साथ ही हम आपको यह भी बता दें कि यह अपनी इस बीमारी का लगातार ट्रीटमेंट ले रही है और डॉक्टर्स का कहना है कि यह जल्द ही ठीक हो जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अलेक्जेंड्रा सियांग। दोस्तों, अलेक्जेंड्रा सियांग की समस्या भी कुछ कुछ यूमी से मिलती जुलती ही है। आपको जानकर हैरानी होगी कि अलेक्जेंड्रा की उम्र अभी केवल 14 साल है और महज इतनी छोटी उम्र में ही यह किसी जवान लड़की की तरह दिखाई देती है। अलेक्जेंड्रा का कहना है कि वह दूसरे बच्चों की तरह अपना बचपन नहीं गुजार पाई, क्योंकि उनके शरीर में बहुत ही छोटी उम्र से ही ग्रोथ हार्मोन्स ज़रूरत से ज़्यादा एक्टिव हो गए थे, जिसके चलते अलेक्जेंड्रा को काफ़ी अजीब लगता था और वह खुद को देखकर काफ़ी शर्मिंदगी महसूस करती थी, क्योंकि उनकी उम्र की बाकी लड़कियों के मुताबिक उनके बॉडी पार्ट्स काफ़ी बड़े थे, जिसकी वजह से इनको कुछ लोगों के ताने भी सुनने पड़ते थे। लेकिन इनकी फैमिली ने अलेक्जेंड्रा का साथ कभी नहीं छोड़ा और अपने सपोर्ट के साथ साथ इन्हें कभी निराश नहीं होने दिया, जिसकी वजह से इनका हौसला धीरे धीरे बढ़ने लगा और अलेक्जेंड्रा भी एक आम इंसान की तरह काफ़ी खुश रहने लगी और नतीजा कि आज काफ़ी सारी लड़कियां इनकी तरह बनना चाहती है। विरसाविया। दोस्तों अब हम आपको मिलवाते हैं एक और ऐसी बच्ची से जो अपनी शारीरिक परेशानी का सामना डटकर कर रही है, जिसका दिल भगवान ने ऐसा बनाया जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आमतौर पर हर किसी का दिल बॉडी के लेफ्ट साइड में होता है, जिसे हम सिर्फ बाहर से ही धड़कता हुआ महसूस कर सकते हैं। लेकिन विरसाव्य के साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इस बच्ची का दिल औरों की तरह कई परतों के भीतर पसलियों के बीच न होकर पेट की एक हल्की सी परत के नीचे है, जिसे बाहर से ही बिल्कुल साफ साफ धड़कता हुआ देखा और महसूस किया जा सकता है। दोस्तों हम सभी ये बात अच्छे से जानते हैं कि मनुष्य का दिल उसके शरीर का बेहद ही नाजुक और महत्वपूर्ण अंग होता है, जिस पर लगी जरा सी चोट भी मनुष्य को काफ़ी परेशान कर सकती है। लेकिन फिर भी यह बच्ची इस रेयर कंडीशन का सामना बड़ी ही हिम्मत के साथ कर रही है और तकरीबन 10 लाख लोगों में से एक को यह बीमारी होती है। और दोस्तों साथ ही हम आपको यह भी बता दें कि न सिर्फ वर्साविया बल्कि इंडिया में रहने वाला अर्पित गोहल भी इस रेयर कंडीशन से गुजर रहा है, जो कि अपने दिल का एक्स्ट्रा ख्याल रखते हुए सामान्य ज़िंदगी जीने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों थोड़ी सी रनिंग करने से हमारे दिल की धड़कन कितनी ज़्यादा तेज़ हो जाती है, तो ज़रा सोचिए इन्हें कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता होगा। लेकिन फिर भी यह दोनों इस रेयर कंडीशन का डटकर सामना कर रहे हैं। ललित पटीदार। दोस्तों शारीरिक परेशानियों से न केवल महिलाएं बल्कि लाखों बच्चे और पुरुष भी इसका सामना कर रहे हैं, जिनमें से एक है ललित पटीदार। दोस्तों क्या आप सोच भी सकते हैं कि अगर क्या होगा आपके चेहरे पर किसी भालू की तरह बाल ही बाल हो, तो सीधी सी बात है कि आप ऐसा नहीं चाहेंगे, यहाँ तक कि इसके बारे में कोई कल्पना भी नहीं करना चाहेगा। लेकिन मध्य प्रदेश में रहने वाला ललित इस हालात से जूझ रहा है। महज 13 साल की छोटी सी उम्र में ही ललित एक अनोखी परेशानी का सामना कर रहा है, जिसके कारण उसे कोई देखना तक पसंद नहीं करता। और दोस्तों हम आपको यह भी बता दें कि ललित की एक कंडीशन ऐसी है जिसका कोई सॉल्यूशन भी नहीं है। दोस्तों बचपन में सभी के बहुत सारे दोस्त होते हैं, पर इस बच्चे से दोस्ती करना तो दूर की बात, बल्कि इसके पास कोई आने से भी डरता है। दूसरे बच्चे चाहकर भी उसका साथ नहीं दे सकते, क्योंकि भालू जैसा इसका चेहरा काफ़ी सारे बालों से ढका होने के कारण काफ़ी डरावना लगता है। लेकिन ललित अपने साहस का परिचय देते हुए एक नॉर्मल ज़िंदगी जीने की कोशिश कर रहा है। हम आपको बता दें ललित स्कूल भी जाता है और दूसरे बच्चों के साथ खेलते हुए अपना बचपन भी जी रहा है। हालांकि यह सब उसके लिए इतना आसान नहीं था, लेकिन वक्त के साथ ललित ने अपनी इस बीमारी के साथ लड़ना सीख लिया है। दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी नीचे comment करके ज़रूर बताएं, और साथ ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर ले, क्योंकि हम इस चैनल पर इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.